Hello student, welcome to Miss Vishwakarma YouTube channels. और आज हम लोग क्लास टेंथ की physics magnetic effect of electric current में अगले लेक्चर के लिए तैयार हैं। और आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं क्लॉक फेस रूल। ठीक है, तो क्लॉक फेस रूल क्या है स्टूडेंट, आइए हम लोग समझ। सबसे पहले जानिए कि ये जो क्लॉक फेस रूल है इसका यूज किया जाता है use to find the direction of magnetic field, used to find the direction of magnetic field of a current carrying circular loop, current carrying circular loop। ठीक है, सर्कुलर लूप जो है हमारे पास एक ऐसा कंडक्ट सर्कुलर कॉइल कर देते हैं जिसको हम लोग लूप बोल लेते हैं। लास्ट वीडियो हमने सीखा है। हमारे पास कुछ ऐसा कंडक्टर है, ठीक है, हमारे पास ऐसा कंडक्टर है, ठीक है। अब इस कंडक्टर में देखिए ये बिल्कुल सर्कुलर लूप है, सर्कुलर कॉइल हुआ। अब इस कंडक्टर्स में जैसे ही हम करंट देना शुरू करते हैं, जैसे ही करंट देना शुरू करेंगे स्टूडेंट, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा कि इससे जैसे ही करंट गुजरती है, पास होती है, इसमें भी मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होता है इसके अराउंड, जो हम लोग कल की वीडियो में पढ़े थे। इस एंड से करंट अपवर्ड जा रहा है, इस एंड से करंट डाउनवर्ड जा रहा है, तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड जो होगी वो एंटी क्लॉकवाइज होगी और यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो क्लॉकवाइज होगी, घड़ी के डायरेक्शन में होगी स्टूडेंट। ठीक है, और यहाँ पर कैसी होगी, यहाँ पर आपका एंटी क्लॉकवाइज होगी। ये हो गया आपका कॉइल का बीच का हिस्सा, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया कॉइल को, और ये हो गया कॉइल का सेंटर। फिर यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड मैंने बताया था कि इस तरह से, फिर यहाँ इस तरह से डायरेक्शन ऐसे होगा। ठीक है, और ये भी मैंने बताया था कि सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड सबसे ज़्यादा होता है। तो स्टूडेंट आज की वीडियो में हम बात करेंगे क्लॉक फेस रूल की। तो क्लॉक फेस रूल क्या है कि जब आपके पास ऐसा मतलब एक सर्कुलर कॉइल हो और सर्कुलर कॉइल के अंदर करंट भेजी जा रही हो, तो उस कॉइल में भी, उस कॉइल के अराउंड भी है ना मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होगा। उसकी डायरेक्शन कैसे पता करेंगे, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन पता कैसे करेंगे, तो फॉर that उसके लिए हमारे पास एक रूल है, that is known as clock face rule. उसको कहा जाता है क्लॉक फेस रूल कहते हैं स्टूडेंट। ठीक है, वो रूल क्या है, क्लॉक फेस रूल है। आइए समझते हैं। क्लॉक फेस रूल कहता है कि Looking at the face of a coil, if the current around the face is in the clockwise, clockwise direction, the face is the south pole. Student, इसमें दो बातें याद रखनी है कि कॉइल के फेस को देखिए, ठीक है, कॉइल के फेस को देखिए, और अगर किसी कॉइल के फेस में जो करंट फ्लो हो रही है किस डायरेक्शन में, क्लॉकवाइज। अगर कॉइल के, कॉइल के फेस को देखिए, फेस समझते हैं ना, जैसे बुक हमारे पास है तो इसका एक फेस ये हुआ, एक फेस ये हुआ, ठीक है। तो हम क्या देखते हैं कि अगर हम कॉइल के फेस को देखें और उस फेस में करंट कैसे जा रही है, अगर क्लॉकवाइज जा रही है उस फेस में करंट अगर क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज का मतलब ऐसा स्टूडेंट घड़ी के डायरेक्शन में, ठीक है, क्लॉकवाइज का मतलब होता है in the direction of clock, घड़ी की डायरेक्शन। घड़ी जिस कैसे चलती है, घड़ी जो है इस तरह से चलती है ना, तो घड़ी के डायरेक्शन में अगर करंट जा रही है तो वो वाला फेस जो होगा क्या कहलाएगा, साउथ पोल कहलाएगा स्टूडेंट। मतलब कि हमारे पास ये कॉइल है, मतलब स्टूडेंट हमारे पास ये कॉइल हुआ, ठीक है, ये हमारे पास ये कॉइल हुआ, और सपोज कीजिए कि इसमें करंट इस तरह से जा रहा है। अब देख सकते हैं करंट की डायरेक्शन क्या है, बिल्कुल क्लॉकवाइज है, घड़ी के डायरेक्शन में है, है ना, घड़ी के डायरेक्शन में करंट जा रही है। तो अगर घड़ी के डायरेक्शन में करंट जा रही है तो वो जो फेस होगा, वो जो फेस होगा किसका, कॉइल का, वो कहलाएगा आपका साउथ पोल कहलाएगा स्टूडेंट, ठीक है। वो फेस क्या कहलाएगा, वो साउथ पोल कहलाएगा स्टूडेंट, क्लियर है। तो अगर करंट किसी फे-, कॉइल के, है ना, किसी कॉइल में, कॉइल मीन्स सर्कुलर कॉइल में अगर करंट के डायरेक्शन क्लॉकवाइज हो तो कॉइल का वह फेस जो होगा डेट is south pole. अब देखिए यहाँ पर, आप गौर से देखिए, यहाँ पर करंट किस डायरेक्शन में है, घड़ी के डायरेक्शन में है, तो ये वाला फेस को साउथ पोल कह सकते हैं, है ना। और जस्ट अपोजिट दूसरा जो पॉइंट इसका स्टूडेंट है वो ये है कि मैं सेकंड पॉइंट को इधर लिख दे रहा हूँ, यहाँ, यहाँ कर देता हूँ। चलिए, जो सेकंड पॉइंट है इसमें ये है कि if the current, if the current, जिसे हम यहाँ से लिखे ना, if the current around the face, around the face of the coil is in the is in the anti clockwise. Anti clockwise का मतलब होता है अपोजिट, घड़ी के डायरेक्शन के opposite. Anti clockwise direction, anti clockwise direction, that face is the north pole, that face is the north pole. यानी कि अगर यहाँ अगर आप देखें एंटी क्लॉकवाइज का स्टूडेंट मतलब ऐसे होता है कि ये हो गया anti clockwise, anti clockwise just इस तरह से घड़ी के अपोजिट डायरेक्शन में। तो अगर जो करंट जो है एंटी क्लॉकवाइज है, जैसे मैं यहाँ बना कर दिखाता हूँ, अगर करंट एंटी क्लॉकवाइज है मीन्स देखिए करंट एंटी क्लॉकवाइज, अगर किसी कॉइल में एंटी क्लॉकवाइज में है ना करंट जा रहा है, ठीक है, तो एंटी क्लॉकवाइज जब करंट जाएगा तो वो वाला जो फेस होगा कॉइल का, that is north pole student, वो क्या कहलाएगा, वो नॉर्थ पोल कहलाएगा। तो इस तरह से हमने क्लॉक फेस रूल को समझा। तो आप देखिए ये वाला जो एंड है जहाँ से करंट एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है तो ये नॉर्थ पोल की तरह बिहेव करेगा। सो स्टूडेंट अभी हम लोग बात करेंगे magnetic field at the centre of circular coil. Circular coil हमारे पास है इस तरह से, ऐसा सर्कुलर कॉइल है, ये उसका सेंटर हो गया, यहाँ से करंट को पास कराइए, इसको कनेक्ट कीजिए, ठीक है, ऐसा हमारे पास सर्कुलर कॉइल है, ठीक है। अब ये सर्कुलर कॉइल में करंट तो जा रही है, पास कर रही है, यहाँ पर ये जो सेंटर हुआ, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा, how can we calculate the value of magnitude of magnetic field over this point. यहाँ पर हम कैसे पता करेंगे मैग्नेटिक फील्ड, तो उसके लिए क्या फार्मूला होगा, कैसे वो आएगा फार्मूला, आइए समझते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ याद रखिएगा कि सर्कुलर कॉइल के सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड को क्या से डिनोट करते हैं, बी से डिनोट करते हैं। तो मैग्नेटिक फील्ड को बी से डिनोट करते हैं, तो मैग्नेटिक फील्ड जो होगा, याद रखेंगे, मैग्नेटिक फील्ड जो होता है, है ना, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है। In this case, in this case आप देखेंगे कि मैग्नेटिक फील्ड जो होता है <clears throat> डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू करंट होता है। मीन्स आप जितना ज़्यादा करंट इससे कॉइल, सर्कुलर कॉइल से गुजारेंगे उतना ही ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड आपका डेवलप होगा इसके अंदर, और जितना कम करंट गुजारेंगे उतना ही कम मैग्नेटिक फील्ड इसमें डेवलप होगा स्टूडेंट। आई बात समझ में? हम्म, चलिए, तो ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट। दूसरी बात कि मैं ये जो है, जैसे आप देखें ये सर्कुलर, ये आर हो गया। What is R? What is R student, tell me. R यहाँ जो हुआ that is radius of the coil, coil का वो रेडियस हुआ है, ठीक है। आर क्या है? आर कॉइल का रेडियस है। तो इस आर पर मैग्नेटिक फील्ड किस तरह से डिपेंड करता है? तो R, magnetic field is inversely proportional to radius of the coil. इसका मतलब कि कॉइल का रेडियस जितना ज़्यादा होगा, ये जितना ज़्यादा होगा डेफिनेटली मैग्नेटिक फील्ड उतना ही कम होगा, और रेडियस जितनी कम होगी यानी कि सर्कुलर कॉइल जितनी छोटी होगी, छोटी होगी ये, उतना ही ज़्यादा वो मैग्नेटिक फील्ड भी डेवलप करेगी। ये दूसरी पॉइंट हो गया। तीसरी बात यहाँ पर ये जानना है कि B directly proportional to N. N क्या हुआ student? Total number of turn, total number of turns, है ना। टर्न्स का मतलब समझते हैं ना, फेर। जैसे ये, जैसे ये कितने टर्न हुए काउंट कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः, ये जो नंबर ऑफ टर्न्स हो गए। आप, अ, कॉइलिंग करते हैं तो कॉइलिंग करते हैं तो उसको तार को, वायर को, कंडक्टर को कई बार लपेटा जाता है आपस में, तो उन्हीं, अ, जितनी बार लपेटते हैं उनको टर्न्स कहते हैं। तो कितनी बार टर्न्स होगा उस पर भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। जितना ज़्यादा टर्न्स होगा उतना ही ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड होगा, और जितना कम टर्न्स होगा उतना ही कम, अ, मैग्नेटिक फील्ड भी होगा स्टूडेंट, ठीक है। सो अगर हम इन सभी फार्मूला को कंबाइन करें, तो इन सारे फार्मूला को कंबाइन करेंगे स्टूडेंट, तो आपको एक फार्मूला फाइनली बन के आएगा इस तरह से। इन सारे फार्मूला को कंबाइन करेंगे, कंबाइनिंग ऑल इक्वेशंस, तो बी एक में था आपका क्या, I into one by R into N, so B N I one into I I और एन बाई आर। जब ये जो साइन है ये भी साइन हटता है स्टूडेंट, तो यहाँ कांस्टेंट के रूप में आता है म्यू नोट बट्टे में टू।
ये इसके लिए, और साथ में क्या था, एन आई बाई आर, तो ये हो जाएगा आपका mu naught N I by में टू आर। ये फॉर्मूला कब लगाना है, ये फॉर्मूला आपको लगाना है, ये क्या है, बी क्या है, magnetic field of coil at the centre, centre यानी कि ओ, सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड, सेंटर पर कॉइल के सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, उसका formula equal to mu naught N I by two R. यहाँ पर जो है म्यू नोट क्या है, एक तरह से कांस्टेंट है जिसको बोलते हैं परमिएबिलिटी, ठीक है, और इसका वैल्यू होता है four pi into ten to the power minus seven tesla metre per ampere. और एन क्या हो गया, नंबर ऑफ टर्न्स हो गया, आई क्या हो गया, करंट हो गया, और आर हो गया radius of the, radius of the circular coil. अब आते हैं इस पर बेस्ड हम न्यूमेरिकल करते हैं। एक न्यूमेरिकल है a circular coil of hundred turns, देखिए इसमें कितने, अ, हंड्रेड टर्न्स हैं, ठीक है, has, has a radius, has a radius of ten centimetre, इसकी रेडियस कितनी है, ten centimetre, and carries a current of current of five ampere, और ये कितना करंट को कैरी कर रहा है कॉइल, फाइव एम्पियर। सो स्टूडेंट ये बहुत ही सिंपल न्यूमेरिकल है, ये इसको देखते हैं। नंबर ऑफ टर्न्स कितना है, एन, नंबर ऑफ टर्न्स को एन से डिनोट करते हैं और वो है हमारा टेन। और यहाँ रेडियस देख लीजिए क्या है, radius ten centimetre, student centimetre में है रेडियस, और रेडियस एक तरह की डिस्टेंस है, डिस्टेंस का ऐसा यूनिट मीटर होता है, तो इसको आपको मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। वन बाई टेन कर देते हैं, वन बाई टेन मीटर, और करंट फाइव एम्पियर। सो ये सारी चीज़ें यहाँ पर दे दी गई, ठीक है। अब हम लिखेंगे यूजिंग फॉर्मूला। आप semi circular, sorry circular coil के सेंटर पर मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करने का फॉर्मूला क्या सीखे हैं, using formula B equal to mu naught N I upon two R, इतना तो पढ़े ही हैं। अब म्यू नोट की वैल्यू यहाँ रख दीजिए ना, four pi into ten to the power seven, number of turns भी रख दीजिए हंड्रेड, करंट की वैल्यू फाइव और टू इंटू are की value one by ten. So चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं कि ये फाइव और ये जो फोर है उसको मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा टेन आ जाए, ट्वेंटी आ जाएगा। फाइव फोर ज़ा फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, साथ में पाई और टेन के पावर माइनस सेवन, ये हंड्रेड को आप लिख सकते हैं टेन के पावर टू, टेन के पावर टू यानी कि टेन इंटू टेन हंड्रेड, और यहाँ टू का टू, देखिए वन बाई टेन है तो जस्ट रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो टेन ऊपर चल जाएगा, वन नीचे रह जाएगा। यहाँ कुछ नहीं तो पावर वन कर देंगे, यहाँ से ये कैंसिल टेन। अब बताइए पाई इंटू यहाँ पावर वन कर दीजिए, टेन के पावर माइनस सेवन। तो स्टूडेंट ये देखिए कि सबका बेस टेन है और सभी इंटू में है, तो जब बेस सेम हो सभी इंटू में हो तो पावर जुटता है। Minus seven plus one plus two plus one plus one plus two plus one. So B equal to student कितना आंसर हो जाएगा यहाँ पर, पा-, पाई की वैल्यू भी आप रख दीजिए ना, पाई की value three point one four into ये कितना हो जाएगा टू थ्री फोर, यहाँ चल जाएगा तो माइनस थ्री, और इसका क्या होता है यूनिट टेस्ला, ठीक है। सो इस तरह से हमने देखा कि मैग्नेटिक फील्ड इसका क्या होगा, थ्री पॉइंट पाई की वैल्यू जो है आप ट्वेंटी टू बाई सेवन भी रख सकते हैं और पॉइंट में अगर लेके आना है थ्री पॉइंट वन फोर भी यहाँ से आप रख सकते हैं स्टूडेंट। तो ये था कि, अ, सर्कुलर कॉइल में हम डायरेक्शन कैसे पता करते हैं, फिर उसका मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे, वो सारी चीज़, सारी चीज़ें हमने डिस्कस किया। अगले क्लास में हम इससे आगे सीखेंगे स्टूडेंट। Thank you.